करुणा एक दैवी गुण है, इसलिए करुणा केवल आपको मानव में ही नहीं, पशुओं में भी प्राप्त होगी, पक्षियों में भी आपको देखने को मिलेगी, वृक्षों में भी आप देखोगे तो आपको करुणा प्राप्त हो जाएगी। जैसे एक बहुत रुचिकर कथा मैंने सुनी कि सौराष्ट्र की बात है, वहाँ के एक राजा थे, बहुत अद्भुत पुरुष थे, बड़ा प्रजा के साथ लगाव था, बहुत प्रेम था अपनी प्रजा के साथ, बड़ी करुणा थी उनके अंदर। और एक दिन वो अपने महल में एक स्थान पर वृक्ष के नीचे दीवार के पास एक उनकी सभा लग रही थी, मंत्रीगण बैठे थे, सिपाहीगण खड़े थे, सबके सब लोग उनकी बात बड़े आदर से ही सुना करते थे। उसी शहर में, उसी नगर के अंदर एक व्यक्ति था जो मजदूरी करके कुछ लेकर आता था तो कुछ जीवन निर्वाह होता था, बच्चों को कुछ प्राप्त होता था। लेकिन कुछ स्थितियां ऐसी आईं, कुछ परिस्थितियां ऐसी हुई, 2 दिन बीत गए, 3 दिन बीत गए, कहीं कुछ काम नहीं मिला। अब जो अनाज था वो भी ख़त्म हुआ और कहते 3 दिन बाद स्थिति कुछ ऐसी हो गई कि एक वक्त का भोजन भी मिलेगा ये भी नहीं लग रहा था। तो जैसे मन को पीड़ा थी और 3 दिन बाद वो व्यक्ति चला, मन में एक कल्पना लेके कुछ अच्छा काम मिलेगा, कुछ बच्चों को कुछ प्राप्त हो जाएगा। लेकिन सुबह से सांझ हो गई, कोई काम नहीं मिला। अब भूखा प्यासा खुद भी था, खाने को कुछ नहीं था। कहते जब सांझ हुई और वो व्यक्ति जब वापस घर की ओर जाने लगा दुखी मन से, तो बिल्कुल महल के जहाँ पर राजा की मीटिंग हो रही है, सभा लग रही है, उसके बाहर बेरी के पेड़ के नीचे से गुजरा तो निगाह बेरों पर गई और बेरों को देखकर मन हुआ कि अगर बेर मिल जाए तो खुद भी तृप्ति हो जाएगी भोजन से और बच्चों के लिए कुछ ले जाऊंगा। पत्थर उठाया, बेरी के पत्थर मारा तो कुछ बेर टूटे, खाए, स्वादिष्ट लगे, कुछ तृप्ति हुई। तो फिर पत्थर उठाया, फिर मारे, कुछ बेर आए, थोड़ा मन में लालच आ गया। क्यों? बच्चों का ख्याल आया, बच्चे भूखे हैं, घरवाली भूखी है, उनके लिए कुछ लेकर चलता हूँ। पत्थर मारता रहा, बेर टूटते रहे, लेकिन अचानक क्या हुआ कि एक पत्थर वृक्ष को नहीं लगा, भीतर राजा के सर पर जाकर लगा और चोट लगी, रक्त बहा। तो मंत्री जैसे ही थे क्रोध में आ गए, सिपाही क्रोध में आ गए, बोले जाओ जिसने ये दुस्साहस किया उसे पेश करो आगे। तो 2 सिपाही दौड़े दौड़े गए और ये व्यक्ति उसी भाव में वही पत्थर मार रहा था। ये जानता ही नहीं कि एक पत्थर अंदर जाकर लगा है, राजा के लगा है। और ये दुनिया से बेखबर बेर इकट्ठे कर रहा है बच्चों के लिए, अपने लिए, घरवाली के लिए, और सिपाही ने जाकर पकड़ लिया। अब वो रोए, बोले आप मुझे क्यों पकड़ते हैं? बोले आपने हमारे राजा के पत्थर मारा। बोले मेरी क्या औकात, मैं राजा साहब के पत्थर मारूंगा? बोले नहीं, आप पत्थर मारा और वो पत्थर राजा के बजाय उनके रक्त बह रहा है, आपको उनके सामने पेश किया जाएगा, कड़ी से कड़ी सजा आपको दी जाएगी। सिपाहियों ने उसे पकड़ा और राजा के सन्मुख ले गए। अब जितने दरबारी थे, जितने मंत्रीगण थे, जितने सिपाही थे, सब चिल्लाने लगे, महाराज इस व्यक्ति ने आपके पत्थर मारा, इसे उचित से उचित दंड दिया जाए और कड़े से कड़ा दंड दिया जाए। राजा ने पूछा एक बार पूछिए तो सही। बोले आपने हमारे पत्थर क्यों मारा?
सन्मुख खड़ा था, हाथ जोड़कर, आंखों से आंसू बह रहे थे, दिल डरा हुआ। बोले महाराज मेरी क्या औकात, में आपके पत्थर मारूं। बोले फिर? बोले गरीब की किस्मत भी गरीब होती है महाराज। भूखा था, प्यासा था, कई दिन बीत गए, कोई काम नहीं मिला था। आज काम की तलाश में गया, आज भी कोई काम नहीं मिला। सांझ हुई तो बेरी के पेड़ के नीचे आया, भूख लगी थी, एक पत्थर मारा, बेर आए, खाए, बच्चों का ख्याल आ गया, घर वाले का ख्याल आया, उनके लिए ले चलता हूँ। तो कहीं पेड़ को पत्थर मारते मारते साहब आपके पत्थर आकर मिला, लगा मैं नहीं जानता था, मेरा अपराध नहीं है। तो राजा ने ये बात सुनी, बोले आप बताइए इसका क्या दंड दिया जाए। तो सभी लोग अपनी अपनी सलाह देने लगे। मंत्रीगण बोले महाराज इसे मृत्यु दंड दिया जाए, हमारे राजाधिराज के पत्थर लगा। सिपाही अपनी भाषा बोलते हैं, हर कोई व्यक्ति अपने अपने हिसाब से बात करता है। तो राजा ने कहा ऐसा कीजिए मंत्रीगण, आप जाइए और राजकोष में उचित धन इसे ला कर दीजिए और भंडार से इतना अनाज इस व्यक्ति को दीजिए कि एक वर्ष तक इसके घर में अनाज की कमी ना हो, कोई भूखा ना रहे। हमारे राज अधिकार के अंदर इसे उचित दाम पर नौकरी दी जाए ताकि इसका जीवन निर्वाह अच्छे तरीके से हो पाए। अब राजा का ये फैसला सुनकर सबके सब दंग रह गए। बोले महाराज आपके पत्थर मारा, इसे दंड देना चाहिए, ये दंड नहीं, ये तो पुरस्कार है। राजा मुस्कुराया, बोले एक बात का उत्तर दीजिए, इसने पेड़ को पत्थर मारा और पेड़ पत्थर बजने से फल देता है और मुझे पत्थर मारे और मैं सजा दूं, इसका अर्थ है कि मैं पेड़ से भी अधम हुआ। अब आप विचार कीजिए, ये करुणा राजा के हृदय की है या ये करुणा वृक्ष के हृदय की है? वृक्ष को पत्थर लगा वो भी फल दे रहा है, और राजा ने भी कहा जब वृक्ष को पत्थर लगता है वो अपनी करुणा बरसा देता है, वो फल देता है। मैं मानव हूँ, मुझ में भी दैवी गुण है, मुझे चाहिए कि अगर वो फल देता है तो मैं इसे उचित से उचित और अधिक पुरस्कार दूं। जो मैं दे रहा हूं वो बहुत कम है। इसलिए मानव हृदय के अंदर तो करुणा अत्यंत आवश्यक है। करुणा जीवन का एक अनमोल धरोहर है। परिवार में करुणा बांटिए, लोगों के साथ करुणा बांटिए, जिनको आपकी आवश्यकता है उनको अपनी करुणा दीजिए।